नमस्कार बच्चों, Mission Shikshan Samvad पढ़ाई से प्रतियोगिता तक जूनियर स्तर विज्ञान के अंतर्गत आज हम दैनिक जीवन में विज्ञान में Videshi_Vaigyanik_एवं_उनका_योगदान के विषय में अध्ययन करेंगे। बच्चों, भारतीय वैज्ञानिकों के आविष्कारों और योगदानों ने न केवल तकनीकी और औद्योगिक क्षेत्रों में बल्कि सामाजिक और आर्थिक जीवन में भी गहरा प्रभाव डाला है। इनकी वजह से हमारा दैनिक जीवन अधिक सरल, सुरक्षित और उन्नत हो गया है। तो बच्चों, चलिए अब हम Videshi_Vaigyanik_एवं_उनका_योगदान के बारे में जानते हैं। ये हैं एडवर्ड जेनर, जिन्होंने रोगों से रक्षा हेतु वैक्सीन का निर्माण किया। वैक्सीन रोगों से बचाव के लिए बनाई गई एक जैविक दवा होती है जो इम्यूनिटी सिस्टम अर्थात प्रतिरक्षा प्रणाली को रोगाणुओं से लड़ने के लिए तैयार करती है। ये है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, जिन्होंने पेनिसिलिन की खोज की। बच्चों, पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक दवा होती है जो बैक्टीरिया संक्रमण के उपचार के लिए प्रयोग की जाती है। ये है मैडम मैरी क्यूरी, जिन्होंने रेडियम और पोलोनियम की खोज की। रेडियम और पोलोनियम दोनों ही रेडियोधर्मी तत्व होते हैं। बच्चों, रेडियम का उपयोग कैंसर के उपचार के लिए किया जाता है और पोलोनियम का उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए किया जाता है। ये हैं गैलीलियो गैलीली, जिन्होंने दूरबीन की खोज की। दूरबीन एक खास यंत्र होता है जो हमें दूर की वस्तुओं को देखने में मदद करता है। ये हैं थॉमस एल्वा एडिसन, जिन्होंने ग्रामोफोन और विद्युत बल्ब की खोज की। ग्रामोफोन एक ऐसा यंत्र होता है जिसका उपयोग ध्वनि रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। ये है जी मार्कोनी, जिन्होंने रेडियो की खोज की। ये है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, जिन्होंने टेलीफोन की खोज की। ये है सर आइजैक न्यूटन, जिन्होंने गुरुत्वाकर्षण का नियम और गति के सिद्धांत को दिया। बच्चों, गुरुत्वाकर्षण एक ऐसा अदृश्य बल है जो वस्तु को पृथ्वी की ओर खींचता है। जैसे जब हम गेंद ऊपर फेंकते हैं तो वह वापस नीचे आ जाती है।
ये है चार्ल्स बेबेज, जिन्होंने कंप्यूटर की खोज की। और ये है माइकल फेराडे, जिन्होंने डायनमो की खोज की। बच्चों, डायनमो एक ऐसा विद्युत उपकरण है जिसका उपयोग यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। ये है विलियम रोंटजेन, जिन्होंने एक्सरे की खोज की। एक्सरे एक प्रकार का विकिरण है। यह विकिरण मानव शरीर के विभिन्न हिस्सों के माध्यम से गुजर सकता है। ये है जॉन लोगी बेयर्ड, जिन्होंने टेलीविज़न की खोज की। ये है अल्बर्ट आइंस्टीन, जिन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज की। बच्चों, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव वह प्रभाव होता है जिसमें किसी धातु या पदार्थ की सतह पर प्रकाश पड़ने से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। बच्चों, sir C V Raman, Hargobind Khorana, Subrahmanyan Chandrasekhar, Albert Einstein, Madame Curie, Alexander Fleming वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भारत में अंतरिक्ष अन्वेषण तथा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के विकास एवं उसके अनुप्रयोग का कार्य भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान द्वारा किया जाता है। इसे संक्षेप में इसरो भी कहते हैं। इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। यहाँ कृत्रिम उपग्रह को डिजाइन करके निर्माण किया जाता है। कृत्रिम उपग्रह भी पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। बच्चों, विज्ञान का दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। यह हमारे जीवन को सरल और सुलभ बनाता है। विज्ञान के आविष्कारों के बिना आधुनिक जीवन की कल्पना करना कठिन है। कुल मिलाकर विज्ञान हमारे जीवन का अभिन्न अंग है और इसका महत्व अनमोल है। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ।